नमश्कार दोस्तों वकड़ वकड़ राउल धाकड़ आपका सौगत करता है आपके ही चैनल पर जिसका नाम है अध्जड़ी दोस्तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं बहुत ही शांदर क्वेशन जो की बेजड होंगे equation of lines पर और आपको ICSC वाले बच्चों को ये chapter इस वीडियो को देखने के बाद बहुत ही आसा लगने लगेगा इस वीडियो को पूरा देखिएगा like, share, subscribe जरूर कर दीजेगा तो दोस्तों बहुत सारे सवाल लेके आया हूँ मैं पहले सवाल से शुरू करते हैं find a slope of a line दोस्तों ये चार सवाल करने के बाद concept आपके दिमाग में अच्छे से बैठ जाएगा तो ध्यान से देखिएगा यहाँ पर आपको निकालना है slope whose inclination is 30 degree inclination दिया है तो आपको सीधा है भीया, answer है क्या tan theta मतलब m is equal to tan 30 degree मतलब m is equal to 1 by root 3 यह आगे आपका slope पहले question का और यहाँ पर tan 60 is equal to m तो m के आगे आपका root 3 तो इस तरह से आप निकालते हैं slope right, I hope this thing is clear similarly, अब move करते हैं question number 2 पे, आपको बूलो जा रहा है find the slope of a line passing through the points a and b 2 points है मैंने आपको पिछले वीडियो पे समझाया था कि कैसे निकालते हैं slope अगर 2 points are given y2 minus y1 by x2 minus x1 मतलब m is equal to 7 by 4 is your slope I hope this thing is clear right, अब move करते हैं हमारे तीसरे question पे, जहाँ पर बोल रहा है find value of k right, find value of k कैसे निकालेंगे, यह आपको दिया हुए 2 points अब भाई यह तीनों point collinear है, मतलब एक ही line पे लाए करते हैं इसका मतलब क्या हुआ slope of a b is equal to slope of b c yes slope of a b क्या होगा y2 minus y1 by x2 minus x1 यहाँ पर भी y2 minus y1 by x2 minus x1 बस, simple 6 और 6 cancel, 1 बचा 3 into 1, 3 और अब यहाँ पर minus 7 उस तरफ जाएगा, तो k is equal to आएगा 10 I hope this thing is clear right, note कर लीजेगा अच्छे से, यहाँ पर आ गया है हम लोग fourth question पर, यहाँ पर आपको निकाल ली है find the equation of line parallel to x-axis ध्यान से देखिए यह है आपकी x-axis, यह है y-axis यह line जो है यह आपकी parallel to x-axis है parallel to x-axis मतलब theta is equal to 0 मतलब angle of inclination is equal to 0 क्योंकि यह x-axis साथ क्या बना रहा है 0 है degree तो इसका सबसे पहले तो slope क्या होगा यह रिकाल लेते है 10,0 क्या होता है 0 मतलब m क्या हुआ अब यह है इसका 0 right तो 0 मतलब slope तो निकल गया अब क्या बोल रहा है pass कर रहा है 2,3 से मतलब यह तो point slope form है पिछले वीडियो में मैंने आपको बता भी दिया था कि किस तरह से आएगा यह point slope form आपको सिर्फ और सिर्फ x1, y1 में याद रखेगा x1, y1 में डालनी है point वाली value और m में डालना है आपको slope वाली value right 0 into this whole 0 यह रही आपकी equation यही है आपका answer y plus 3 equal to 0 और आपको मैंने पिछले वीडियो में सिखाया भी था जो line x-axis के parallel रहेगी उसमें x रहेगा क्या? नहीं रहेगा x is equal to 0 रहेगा I hope this thing is clear वीडियो pause करिए और नूट कर लीजे दोस्तों यहाँ गौर से देखिए यह 5th question जहाँ पर आपको बोलो जा रहा है कि आपके equation of line निकालनी है जिसको point P से pass करवाना है minus 2,4 से और उसको intercept बनवाना है 3 on y axis तो आपको पता है कि y is equal to mx plus c since y is equal to mx plus c यह वाला form पढ़ा है आपने जब भी y intercept रहता है तब लेकिन यहाँ पर slope तो ही नहीं अरे पर यह तो बोल रहा है न कि इसी line से कौन pass करता है P तो लिखिए न P जब like करेगा तो satisfy करेगा satisfy मतलब P की value क्या है minus 2 कौन 4 तो इसमें x और y की जगा आएगी ना बलकुल आएगी यहाँ पर c की value क्या होनी चाहिए c की value है 3 इसमें से हम m की value निकाल लेते है m की value आ गई है minus 1 by 2 अब आपको बोलो जा रहा है कि equation निकालो अरे यार सब कुस तो दिया हुआ है intercept 3 दिया हुआ है slope दिया हुआ है slope intercept form y slope दिया हुआ है minus 1 by 2 x plus c c क्या है 3 well आपने देखा कि slope यहाँ पर क्या है negative मैंने पिछले वीडियो समझाया था आप लोगो को कि भाई जब भी slope negative आएगा तो अगर आपको समझना है अगर आपको थुआ सा imagine करना है तो समझ जाना कि अगर slope negative है इसका मतलब angle of inclination obtuse होगा guaranteed है solve करते हैं this is your required equation I hope you got it तो अब दोस्तों बात करते हैं बहुत ही important question इस question को आप अपने exam में पक्का देखेंगे right यहाँ पर क्या बोला जारा है this is a, b, c right यह vertices of triangle है find the equation of median एक median का निकाल लेते हैं ठीक है एक median का median क्या होता है यह है median आपका a, m a, m आपका median है आपको a दिया है b दिया है, c दिया है median क्या होता है मैंने आपको बताया है पिछले वीडियो में median का मतलब होता है m मतलब midpoint मैंने आपको section formula वाले वीडियो में पूरा समझाया है किस तरा से इसका derivation आता है आप वो वीडियो गर नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजेगा M मतलब midpoint X1 प्लस X2 by 2 Y1 प्लस Y2 by 2 Right अब M का क्या गया है 4,-1 तो क्या मैं equation of AM नहीं निकाल सकता मेरे पास 2.4 है X1, Y1 क्या है मेरा और जो उम्मीद है कि आपको ये concept समझ में आ गया होगा Stay tuned with Math Daddy Comment करिए, Like करिए, Share करिए, Subscribe करिए बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा अगर नहीं पसंद आया तो बताइए कि इसमें क्या improvement आ सकता है Math Daddy की app डिस्क्रिप्शन से जरूर डाउन्लोड कर लीजेगा इस वीडियो के लिए इतना ही मिलते एक लिए वीडियो में तब तक लिए नमस्कार